भारतिय सिनेमा में एक अलग ही अपनी बहतरीन पहचान बनाने वाले आक्टर और साउथ इंडियन सिनेमा की जान कहे जाने वाले आक्टर कमल हासन ने अपनी कला से हर किसी को अपना मूरीद कर दिया है कमल हासन फिल्मी दुनिया के सबसे ज्यादा एक्सपिरियंस अक्टर्स की लिस्ट में शामिल है तो चलिए जानते हैं कमल हासन की लाइफ से जुड़ी कुछ दिल्चस बाते तमिलनाडू के परमाकूडी में 7 नवेंबर 1954 को कमल हासन का जन्म हुआ था कमल हासन के पिता स्वतंतर सैनानी होने के साथ साथ प्रतिष्चित वकील भी थे कमल हासन के पिता का सपना था कि उनके तीनों बच्चों में से कोई भी एक बच्चा अभिनेता बने अपने इस सपने को पूरा करने के लिए उनकी नजर में कमल सही थे जिनने उन्होंने एक मशुर अभिनेता बनाने का निस्चे किया बाल कलाकार के तौर पर कमलहसन ने पहली बार 1960 में फिल्म कलाथूर क可नम्मा में अभिनेकर अपने आपको साबित किया था अपनी पहली ही फिल्म से उन्होंने न सिर्फ दर्शकों के दिलों में एक खास जगह बनाई बल्कि उन्हें अपने भेतरीन आक्टिंग के लिए राष्ट्रे पुरसकार भी दिया गया पहली फिल्म के सफल होने के बाद उनके आक्टिंग को देखते हुए उन्हें कई फिल्में मिलने लगी पहली फिल्म के बाद उन्हें थैलला पिल्ले, पार्थल पसी थिरुम, पथा करनी कई जैसी कई फिल्मों में आक्टिंग करने का मौका मिला चाइल्ड आर्टिस के रूप में अपनी अच्छी आइडेंटिटी बनाने के बाद उन्होंने फिल्मी दुनिया से करीब 9 सालों तक दूरी बना ली और अपने ब्राइट फ्यूचर के लिए पढ़ाई पर ध्यान देने लगे तकरीबन सेवेंटीज में कमल हासन ने पिता के द्वारा ज्यादा दवाव बनाने पर पढ़ाई से किनारा कर लिया और अपना पूरा ध्यान फिल्म इंडिस्ट्री की ओर लगा दिया इसी दोरान उन्होंने डांस की ट्रेनिंग ली और फिल्मों में सहायक निर्थे निर्देशक के पोजिशन पर भी काम किया कमल हासन एक ट्रेन भरतनाट्यम डांसर है वही आपको बता दे कि कमल हासन खोदे कैसे इंडियन आक्टर है जिनके साथ मूवीज, आसकर्स के लिए नॉमिनेट हो चुके है फिल्मी दुनिया में काम करते हुए उन्होंने 1978 में शादी का फैसला लिया और वानी गणपती को अपना जीवन साथ ही बनाया लेकिन उनका ये रिष्टा सिर्फ 10 साल तकी चल सका और वो अलग हो गए 1988 में दोनों अलग हो गए बताया जाता है कि उनका रिलेशनशिप तूटने का कारण अभिनेत्री सारिका थी कमल सारिका को डेट कर रहे थे जिस कारण उनका रिष्टा तूट गया कमल हासन और सारिका दोनों एक ही साथ रहने लग गए रिपोर्ट्स के मताबिक जब उन्हें एक बच्चा हो गया तब जाकर उन्होंने शारी की थी कमल और सारिका की दो बेटिया है जिनका नाम शृती हासन और अक्षरा हासन है उनकी बेटी श्रुती हासन भी एक मशूर अभिनेतरी तो है ही, साथ ही वो गाने का भी शौक रखती है अपनी पहली पत्नी को छोड़ने के बाद, साल 2004 में कमल हासन ने अपनी दूसरी पत्नी सारिका को भी तलाग दे दिया जिसके बाद कमल हासन साल 2004 से 2016 तक गौतमी तडिमला संग रिलेशन्शिप में थे हॉबीज, कमल हासन के पसंद ना पसंद की बात करे, तो वो खाने के बहुत शौकीन है और खाने में उन्हें घर के खाने के साथ करीमन ने मचली बहुत पसंद है साथ ही वो राजेश खन्ना, नागेश, शिवाजे गनेशन और एमजी रामचंदरन के साथ ही श्रीदेवी और श्रीप्रिया के बहुत बड़े फैन है यदि अवोर्ड्स को दिखा जाए, तो पदमश्री सम्मानत कमल हासन सिनेमा के इतिहास में सबसे ज़्यादा सम्मानत अभिनेता है रिपोर्टेडली कमल हासन ने अपने करियर में एक नहीं बलकि 15 साथ फिल्म फेर अवोर्ड्स प्राप किये है जो अपने आप में ही एक विशाल रेकॉर्ड है, वही उन्हें पदमश्री और पदमभूशन से भी नवाजा गया है वेल तो ये थी कमल हासन से रिलेटेड उनकी इन शॉर्ट जीवनी इस वीडियो पर आप हमें बताईए अपनी राए Also do like, follow and subscribe to Bollywood Now on Facebook, Instagram and YouTube